Disinvestment investment का ऑपोजिट। इन्वेस्टमेंट में आप पैसों को अपने किसी ऐसे प्रॉपर्टी पर लगाते हो जिसकी वैल्यू होती है और जिससे आपको आगे चलकर फ्यूचर में हाई रिटर्न्स या हाई प्रॉफिट मिलने के चांसेस हैं। डिसइन्वेस्टमेंट में आप पैसों को निकाल लेते हो। कैसे? आपने जितने शेयर्स या बॉन्ड जो भी खरीदा था इन्वेस्टमेंट के दौरान, आप उन्हीं को बेच देते हो, फुली या फिर पार्शली। ये गवर्नमेंट करती है, पर बेचती किसको है? गवर्नमेंट इन्हें प्राइवेट सेक्टर्स को बेच देती है। क्यों? लुक, जैसे आप अगर किसी चीज़ को पहले अफोर्ड कर सकते थे, उसके एक्सपेंसेस, मेंटेनेंस कॉस्ट वगैरह, लेकिन बाद में जाकर हो सकता है कि आपकी फाइनेंशियल कंडीशन सही नहीं रही होगी, तो आप उस चीज़ को कैसे मजबूर हो जाते हो बेचने के लिए। वैसे ही गवर्नमेंट के ऐसा करने के पीछे कुछ सिमिलर रीजंस हैं। Government led sectors private sector enterprises होते हैं, लेकिन चूंकि ये गवर्नमेंट के कंट्रोल में होते हैं, यहाँ लाइसेंस सिस्टम थे, कंपनी से रिलेटेड किसी भी डिसीजन पर गवर्नमेंट के इंटरफेरेंस थी जिससे प्रॉब्लम होते, वर्क एथिक्स नाम की चीज़ की कोई वैल्यू नहीं थी, कंपनी की एफिशिएंसी, वहाँ के एम्प्लॉयज़ की एफिशिएंसी भी कम थी। इसे अच्छे से समझने के लिए थोड़े इतिहास में चलते हैं। Disinvestment पॉलिसी सबसे पहले 1991 में शुरू हुई थी। देखो, हुआ क्या कि 1947 की आज़ादी के बाद हमारा देश बहुत ही ख़राब कंडीशन में था। ख़राब is even an understatement. Economic condition बिल्कुल भी फेवरेबल नहीं थी। डी इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से इंडिया को हाई पॉपुलेशन, गरीबी, बेरोजगारी, इलिटरेसी का सामना करना पड़ रहा था। इन सब चीज़ों को देखते हुए ये तय किया गया कि हमारी आर्थिक अर्थव्यवस्था को सुधारने का एकमात्र बड़ा तरीका यही होगा कि हम इंडस्ट्रियलाइजेशन को वापस ले आएं। और वहीं से पीएसयू या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स की शुरुआत हुई। ये इंडस्ट्रियल सेक्टर्स गवर्नमेंट के अंडर और उनके द्वारा ही रेगुलेट किए जाते थे। इसके बाद देश की आर्थिक स्थिति में सुधार आया, लेकिन 1991 की इकोनॉमिक क्राइसिस के बाद गवर्नमेंट ने नए रिफॉर्म्स लाए। LPG, liberalisation, privatisation and globalisation और Disinvestment पॉलिसी इंट्रोड्यूस की, जिससे कि पब्लिक सेक्टर के शेयर्स को वो प्राइवेट को बेचने लगे। इसके लिए तीन मेथड्स अपनाए गए। पहला माइनॉरिटी डिसइन्वेस्टमेंट, दूसरा मेजॉरिटी डिसइन्वेस्टमेंट और तीसरा कंप्लीट प्राइवेटाइजेशन। माइनॉरिटी डिसइन्वेस्टमेंट में गवर्नमेंट अपने पास 51% या उससे ज़्यादा के शेयर्स रख देती और प्राइवेट फर्म्स को बाकी का मिलता। मेजॉरिटी में वो 51% या उससे ज़्यादा के शेयर्स प्राइवेट को देती और बाकी अपने पास रिटेन करती।
मतलब माइनॉरिटी डिसइन्वेस्टमेंट में गवर्नमेंट अपने मैनेजेरियल पोजीशन को रिटेन करके लेती थी। तीसरा मेथड था कंप्लीट प्राइवेटाइजेशन, जिसमें पूरे के पूरे पब्लिक सेक्टर के शेयर्स गवर्नमेंट प्राइवेट को बेच देती। गवर्नमेंट ऐसा कुछ बड़े कारणों से करती थी। वो अपने फिजिकल डेफिसिट को कम करना चाहती थी, जिसका मतलब है कि गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर्स उसकी कमाई से ज़्यादा थे, यानी वो अपने रेवेन्यू से ज़्यादा खर्च कर रही थी, जो चिंता का विषय है। या वो अपना रेवेन्यू सोशल सेक्टर में इन्वेस्ट भी करना चाहती थी और इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना चाहती थी। वो डिसइन्वेस्ट कंपनी की एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए या डेट को कम करने के लिए भी कर रही थी, या कंपनी को बैंकरप्सी से बचाने के लिए भी Disinvestment का यूज़ कर रही थी। लेकिन क्या ये पॉलिसी भी यूज़फुल हुई, साबित हुई? इसके लिए कुछ डेटा रिपोर्ट्स की ज़रूरत है। गवर्नमेंट ने सबसे बड़े डिसइन्वेस्टमेंट्स 1999 और 2004 के बीच किए थे। उन्हीं में से कुछ कंपनियां पर नज़र डालें तो पता चलेगा कि आखिर ये पॉलिसी कितने काम आई। मई 2000 में हिंदुस्तान टेली प्रिंटर्स लिमिटेड के 74% इक्विटी शेयर गवर्नमेंट ने हिमाचल फ्यूचरिस्टिक कम्युनिकेशंस लिमिटेड को 55 करोड़ में दिए थे। 26% शेयर अपने पास रखा। फाइनेंशियल ईयर 2014 टू 15 में कंपनी ने 2551 करोड़ की रेवेन्यू जनरेट की और इसमें गवर्नमेंट के स्टेक होने के कारण उसे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। ऐसा ही एक एग्जाम्पल है सीएमसी लिमिटेड का, और वो आज टीसीएस के नाम से जानी जाती है और आज की तारीख में one of the most profitable company में से एक है। कुछ दूसरे एग्जाम्पल्स हो गए Hindustan Zinc and Balco, later accredited to Sterile Industries. ये आज 100 टाइम्स ज़्यादा प्रॉफिट में है। लेकिन इतने बेनिफिट्स के बावजूद एक्सपर्ट्स और इकोनॉमिस्ट का मानना है कि ग्राउंड रियलिटी कुछ और ही है। इंडिया के आज भी बहुत सारे कोनों में ना पानी है, ना इलेक्ट्रिसिटी और ना ही पक्के रोड हैं। इसके अलावा कुछ कंपनीज डिसइन्वेस्टमेंट से उतने फ़ायदे में ना रही हैं। एग्जाम्पल वीएसएनएल, जिसको बाद में टाटा कम्युनिकेशंस टाटा कम्युनिकेशंस लिमिटेड ने अक्वायर किया, या फिर एलआईसी को देख लें। इससे पता चलता है कि हम डिसइन्वेस्टमेंट को पूरी तरीके से गलत या सही के कैटेगरी में नहीं डाल सकते। मतलब इस बात से है कि कंपनीज डिसइन्वेस्ट करें या ना करें, कंपनीज में एफिशिएंसी होनी चाहिए, वर्कर्स में एफिशिएंसी होनी चाहिए, मोनोपोली ना होकर कैपिटलाइजेशन हो, हो लेकिन कंट्रोल के साथ हो, वर्कर्स को उनकी मेहनत की कमाई मिले, सही वेज रेट हो।